असलाम लेकूम फ्रेंड्स आप सबका क्या हाल है और सबको जुमातुल मुबारी को और आज जो रेस्पी में आपके साथ शेयर करने लगी हूँ वो है हमारा समर ड्रेंग्स समर ड्रेंग्स में आज मैं आपके लिए दो ड्रेंग्स लेके आई हूँ एक हमारे पास फालसे का एक हमारे पास फालसे का जूस है और दूसरा है मिन्ट मार्गरिटा और यह दोनों ही जैसे कि हमारा समर सीजन चल रहा है इस तरह का कि हमारा गरम वैदर जा रहा है तो यह द में से शमार होता है, तो आज जो दो रेस्पी में आपके साथ शेयर करूंगी, वो हैं मिन्ट मारकीटा, और फालसे का शर्बत, ये दोनो ड्रेंक जो हैं, ये आज आज आपके सामने ही, मैं यह अपनी रेस्पी बनाऊंगी तो हम अपने पहले फालसे वाला जो हमारा ड्रेंक है उसकी इंगेरेंट्स देख लेते हैं उसमें आपको वन कप शुगर चाहिए एक सप्राइट की बोतल है हमारे पास इसी में से हम टू ग्लैस जो है यह बोतल लेंगे और यह हमारे पा अई यह देखें Black Salt चाहिए Simple Salt नहीं हम इसमें डालेंगे Black Salt हम इसमें डालेंगे और यह हमारे पास जो है फालसे का जो हम अभी Bruce त्यार करने लगे हैं शर्वर। यह उसके इंगेरेंट्स हैं तो आए हम सबसे पहले फालसे का Drink त्यार करतों हैं अच्छा अब आपने इसमें क्या करना है ये देखें वन कप शुगर एड़ करनी है वन टेबल स्पून आपका ये ब्लैक सॉल्ट एड़ करना है फोरी सी हमें ब्रफ करेंगे ये हम ब्रफ एड़ करेंगे और ये हमारे पास फ्रोजन फाल्से हैं ये सारे आपने 250 ग्रैम मैं मैंने आपको बताया कि ये हैं ठीक है 250 ग्रैम जो है हमारे पास फाल्से हैं अब इसमें मैं दो ग्लास आपको जैसे मैंने आपको बताया है कि ये सप्राइट एड़ होगी सेवन अब भी आड़ कर सकते हैं आप स्प्राइट भी आड़ कर सकते हैं आप स्प्राइट भी और अब हम इसको blender कर लेंगे जब हम इसे glasses में serving करेंगे तो यह जो इसके बीज हैं यह सब के सब ना नीचे बैठ जाएंगे कई लोग इसको stain भी कर लेते हैं अगर आप stain करना चाहें तो आप stain भी कर सकते हैं अब यह देखें यह दो glass मैंने इसमें add कर दिया है तो अब हम इसे blend कर लेते हैं यह देखें यह हमारा कितना अच्छा grand हो गया है आपने क्या करना है इसको थोड़ी देर के लिए यानि कि 7-8 मिनट के लिए आपने ना इसको इसी ताना जग में रहने देना है ताकि जो इसके seeds होंगे यानि कि जो बीज होंगे मोटे-मोटे वो सब नीचे बैठ जाएंगे तो यह आपका बड़ा भीतरीन जो है फालसे का यह juice तियार हुआ है तो अब इंशालाब हम इसे glass में रेजिटेशन के तोर पे बिनाते हैं अब आपने जो फालसा था उसका तो juice देख लिया कि उसका ड्रिंक कैसे बनाते हैं अब जो हमारा दूसरा ड्रिंक है वो है मिंट मार्गिटा और मिंट मार्गिटा के लिए जो हमें चीजें चाहिए उसमें आपको वन टेबल स्पून ब्लैक सॉल चाहिए 25-20 जो है ये आपको लीफ चाहिए निके पुढ़ीने की पतियां चाहिए ये हमाइपास आई से इसके लावा हमें सौप्राइट या निके भोतल चाहिए और जो इसमें में चीज जलती है वो है ये soda water ठीक है? ये soda water है जो मैंने इस bottle में add किया हुआ ये soda water जो है ये mint margita में जरूर जाता है इसके लावा हम इसमें 2 से 3 टेबल स्पून sugar add करेंगे तो आईए अब हम अपना next mint margita की त्यारी करते हैं अच्छा सबसे पहले आपने जख के अंदर बरब डाल दी हैनी कि मैंने ice दोड दी है और इसमें ये 1 टेबल स्पून मैंने salt add किया है और 2 टेबल स्पून मैंने इसमें lemon juice add किया है ठीक है? और ये हमारे पास mint ये wash करके आपने अपना mint रख लेना और ये देखें अब ये इसमें जा रहा है एक ग्लास soda ये soda water है और ये देखें आपके सामने ही मैं इसमें one glass इसले फुरा से और ले लें red glass के करीब add soda water आपको अराम से जो है वो easy ही बदार से भी मिल सकता है आप ले सकते हैं और अब इसमें मैं ये sugar add कर रही हूँ one two और ये three devil spoon ठीक है three devil spoon sugar add करेंगे और one devil oh sorry glass इसमें हमारा surprise की बोतर है 7 up ये surprise जो भी आपने लेनी है दोना मैं से कोड़ी भी add कर लें तो ये बड़ा जबर्दर सौट देखेगा आपका tasty जो है ये आपका mint margita बन रहा है तो अब हम इसको blend कर लेते हैं friends देखें ये भी हमारा इपनी अच्छे तरीके से मैंने इसको blend कर दी है और ये देखें हमारा कितना अच्छा mint margita त्यार हुआ है तो अब हम इसे ग्लासों में serving करते हैं और फिर मैं आपको serving जो है वो दिखाती है friends ये देखें ये हमारे दोनों जो हैं वो drinks त्यार हैं एक मैंने falsa drinks आपके सामने recipe शेयर किया है और एक मैंने आपको mint margita की recipe दी है तो इंशाला ताला आगे भी मैं आपको जैसे हमारा summer season चल रहा है तो मैं मजीज अच्छे drinks और smoothies और shakes लेके आऊंगी तो इंशाला ताला आपको मेरी ये recipe भी बहुत पसंद आएगी तो आप मुझे comments में बताइएगा कि आपको फालसे का drink और mint margita कैसा लगा है इंशाला मैं अपनी नई recipe के साथ आऊंगी अल्ला ने के बाद